नमस्कार दोस्तों, आज मैं जो खबर लेकर आया हूं वो सुनकर ना केवल आपके चेहरे पे मुस्कान आ जाएगी बल्कि कहीं ना कहीं आपका एनर्जी लेवल भी बूस्ट करेगा। जी हां दोस्तों, अभी तीन दिन पहले ही 5 जून 2021 को हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत जी ने एक ऐसी योजना की घोषणा की है जिसके तहत वो सभी ज़रूरतमंद होनहार विद्यार्थी जो शहरों में आकर के, बड़े शहरों में जाकर के बड़ी कोचिंगों में एडमिशन नहीं ले सकते, जिनके पास पैसा नहीं है, जो पैसे नहीं दे सकते, जो वहां रहने का खर्चा नहीं उठा सकते, उन सभी के लिए फ्री कोचिंग की सुविधा देने जा रही है राजस्थान सरकार। जी हाँ बिल्कुल, आप जो सामने देख रहे हैं बिल्कुल सही लिखा हुआ है, दस हजार विद्यार्थियों को मिलेगी फ्री कोचिंग। कौन-कौन से विद्यार्थी इसमें लाभान्वित होंगे, क्या इसका क्राइटेरिया रहने वाला है, क्या इसकी योग्यता आवश्यक है, साथ ही कैसे इसमें आवेदन करेंगे, कौन सी प्रतियोगी परीक्षा के लिए कितने विद्यार्थियों का होगा चयन, इन सारी बातों को देखेंगे इस पूरे वीडियो में। देखते रहिएगा अंत तक। इस वीडियो को दो तरीके से आप लोग देखिएगा। सबसे पहला तो आप इसमें लाभार्थी हैं या नहीं, आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं अथवा नहीं, और दूसरा इस योजना से जुड़े महत्वपूर्ण सवाल जो भी एग्जाम में पूछे जाएंगे उन सभी को कवर करते हुए चलेंगे, तो बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं राजस्थान सरकार की ये अप्रतिम योजना। क्या नाम है इसका? Mukhyamantri Anuprati Coaching Yojana 2021। इस योजना के तहत 10,000 ऐसे स्टूडेंट्स का चयन किया जाएगा जो जरूरतमंद हैं, जिनके पास पैसे नहीं है, बड़े शहरों में आकर के बड़ी कोचिंगों में एडमिशन नहीं ले सकते, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी नहीं कर सकते, उन सभी के लिए राजस्थान सरकार की ये बहुत ही बढ़िया कल्याणकारी योजना जो है उसकी घोषणा हुई है। इसके बारे में बात करते हैं कि क्या-क्या हमें मिलता है इस योजना में। देखिएगा इस योजना का उद्देश्य क्या है। सबसे पहले कोई भी जब स्कीम शुरू की जाती है तो सबसे पहले ध्यान में रखा जाता है उसका उद्देश्य। जरूरत क्यों पड़ी इस योजना की? उस योजना का उद्देश्य है जरूरतमंद और होनहार विद्यार्थियों को विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हेतु आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाना, यानी कि फाइनेंशियली हेल्प करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स को जो नीडेड है, मतलब जिनको जरूरत है इस तरह की सुविधाओं की, उनकी हेल्प के लिए ये स्कीम आई है। आप देखिए इस स्कीम के जो लाभार्थी हैं वो कौन होंगे, क्या आप पात्र हो सकते हैं, अपने आप को देखिएगा आप कौन सी श्रेणी में शामिल हैं। इसके जो पात्र हैं सबसे पहले अनुसूचित जाति के जो विद्यार्थी हैं, यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट एससी के जो स्टूडेंट्स हैं वो इसमें लाभार्थी होंगे, पात्र होंगे। उसके बाद अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब एसटी, इसके स्टूडेंट्स भी क्या होंगे, इस योजना के लाभार्थी होंगे। उसके अलावा अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी, और अति पिछड़ा वर्ग यानी एमबीसी के स्टूडेंट्स को भी इसका फायदा मिलेगा। अल्पसंख्यक यानी कि माइनॉरिटीज के जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी इस योजना का फायदा मिलने वाला है। इसके अलावा और कौन-कौन जो लाभार्थी होंगे वो पात्र होंगे, देखिएगा। आर्थिक पिछड़ा वर्ग यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो ईडब्ल्यूएस, थोड़े दिन पहले जो आपने सुना होगा अच्छे से पूरा कॉन्सेप्ट आपको पता है, ईडब्ल्यूएस के वे स्टूडेंट। देखिए ईडब्ल्यूएस में भी दो इसने धाराएं बता दी, आपको ध्यान में रखना है। एग्जाम में भी कई बार ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं कि किसी योजना का नाम देकर उस योजना से संबंधित कथन आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो वहां भी अगर इस तरीके का कथन आता है तो आप इसको अच्छे से सॉल्व कर सकें। ईडब्ल्यूएस के कौन से स्टूडेंट्स को फायदा मिलेगा? जिनके परिवार की वार्षिक आय कितनी है, आठ लाख से कम है, मतलब आठ लाख से ज्यादा उनकी इनकम है नहीं। दूसरे, अगर किसी परिवार में माता या पिता में से कोई सरकारी कर्मचारी है, राजकीय सेवा में है और उसका जो वेतन है वो मैट्रिक्स पे लेवल इलेवन से नीचे है, यानी इलेवन तक का है, लेवल इलेवन तक का अगर वो वेतन प्राप्त कर रहा है, इलेवन लेवल तक का वेतन भोगी व्यक्ति है, तो भी उसके बच्चों को ये सुविधा जो है मिलेगी, वो लाभार्थी होंगे, पात्र होंगे इस योजना में। तो बात हो गई इस योजना के पात्र या लाभार्थियों की। आगे बात करते हैं, देखिएगा इस योजना के संचालनकर्ता विभाग कौन से होंगे। इस योजना का संचालन तीन विभाग करेंगे अलग-अलग श्रेणी के विद्यार्थियों के लिए। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, देखिएगा अलग-अलग कैसे, किसके लिए कौन करेगा। देखिए बात करते हैं सबसे पहले जो जनजाति क्षेत्रीय विकास विभाग है, जिसके मंत्री कौन हैं? जनजाति क्षेत्रीय विकास विभाग के मंत्री जो माननीय अर्जुन लाल बामणिया जी जिसके मंत्री हैं, आप सभी को पता है, ध्यान है ये सारी चीजें। ये जो विभाग है ये करेगा किसके लिए? जो एसटी के जो स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो शेड्यूल्ड ट्राइब यानी कि अनुसूचित जनजाति के जो विद्यार्थी इस योजना के लाभार्थी होंगे, उनके लिए इस योजना का संचालन करेगा जनजाति क्षेत्रीय विकास विभाग। अब दूसरा है अल्पसंख्यक मामलात विभाग, इसके मंत्री कौन है फिलहाल? सालेह मोहम्मद, ध्यान है आप सभी को, सालेह मोहम्मद। इनके पिता जो हैं गाजी फकीर, उनकी मृत्यु हो गई थी अभी कुछ दिन पहले ही देहांत हो गया था। तो अल्पसंख्यक मामलात विभाग जो है वो किसके लिए इस योजना का संचालन करेगा? वो करेगा अल्पसंख्यकों के लिए, यानी कि जो माइनॉरिटीज के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इस योजना का संचालन किया जाएगा अल्पसंख्यक मामलात विभाग के द्वारा। शेष जितनी भी कैटेगरी शेष बची, कौन कौन सी बच गई? एससी, ओबीसी, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस।
इन सभी के लिए इस योजना का संचालन किया जाएगा सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग के द्वारा। तो ध्यान रखिएगा, तीन विभागों को शामिल किया गया है, यानी कि इस पूरी योजना की जिम्मेदारी संयुक्त रूप से तीन विभागों के कंधों पर है कि आप तीनों को मिला करके और इस योजना को सफल बनाना है इन तीनों को, और जिसमें सबसे ज्यादा हिस्सा किसका है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग का। चलिए आगे चलते हैं, अभी इसमें कुछ और नए तथ्य बात करेंगे। अब बात करते हैं कि भाई किस एग्जाम की तैयारी के लिए कितने स्टूडेंट्स का चयन होगा, क्या योग्यता रहेगी और कितने रुपए मिलेंगे। आखिर सरकार ने बोल तो दिया दस हजार को फ्री कोचिंग, लेकिन क्या रुपए देगी? ऐसा तो नहीं है कहीं IAS की कोचिंग करवाने ले जा रहे हैं और पांच हजार रुपए देने तो कोई मतलब वाली बात नहीं है। अभी बात करते हैं, देखिएगा, अगर UPSC द्वारा आयोजित सिविल सेवा परीक्षा यानी कि देश की सबसे प्रतिष्ठित सेवा IAS, इसकी तैयारी आप कर रहे हैं तो अगर आप प्रतिष्ठित संस्थानों के माध्यम से कर रहे हैं तो आपको मिलेंगे कितने, 75,000। और अन्य संस्थानों से अगर आप कर रहे हैं तो आपको मिलेंगे पचास हजार रुपए एक वर्ष की अवधि के लिए। इसके लिए योग्यता है या तो आप स्नातक पास हो, उत्तीर्ण हो, आपकी स्नातक कंप्लीट हो चुकी हो, या फिर स्नातक के अंतिम दो वर्षों में आप अध्ययनरत हो और कक्षा बारह में न्यूनतम सत्तर प्रतिशत अंक हो आपके। प्रतिष्ठित संस्थानों के लिए सत्तर प्रतिशत और अन्य संस्थानों के लिए साठ प्रतिशत। अब देखिएगा टोटल कितने स्टूडेंट्स, दो सौ यानी कि दो सौ स्टूडेंट्स का सिलेक्शन किया जाएगा जो IAS की तैयारी कर रहे हैं। उन दो सौ विद्यार्थियों को सरकार की तरफ से आर्थिक सहायता दी जाएगी, फाइनेंशियली हेल्प करेगी सरकार उनकी कि आराम से आप कोचिंग कीजिए, IAS की तैयारी में आप ध्यान दीजिए, आपका जो भी शुल्क होगा, कोचिंग की जो फीस होगी, साथ ही चालीस हजार रुपए तक की जो सुविधा है आवास की वो भी सरकार देगी। अगर आप किसी दूसरे शहर में जाकर के रह रहे हैं तो चालीस हजार रुपए आवास का खर्चा भी सरकार के द्वारा दिया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा ये संख्या इंपॉर्टेंट है, ये पूछी जा सकती है एग्जाम में भी कि IAS के लिए कितने या फिर फला एग्जाम के लिए कितने, क्योंकि ये जो वर्गीकरण है ये तो ज़्यादा बहुत ज़्यादा चला जाएगा, यहाँ से सवाल पूछने की संभावना बिल्कुल नहीं बनेगी। आगे चलिए दूसरे एग्जाम की बात करते हैं, आर जो RPSC द्वारा आयोजित होती है RAS या अधीनस्थ सेवा संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा। अगर इसकी तैयारी प्रतिष्ठित संस्थानों से कर रहे हैं तो क्या पचास हजार रुपए की सहायता मिलेगी और अन्य संस्थानों से चालीस हजार। एक साल की इसकी अवधि रहने वाली है। स्नातक या अंतिम दो वर्षों में अध्ययनरत, बारहवीं में पैंसठ प्रतिशत अंक या पचपन प्रतिशत से अधिक अंक। और सबसे बड़ी बात, कितने विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा RAS वालों का? RAS वालों का चयन होगा टोटल पांच सौ। अभी हमने बात की थी IAS की, 200 स्टूडेंट्स का चयन किया था और RAS की तैयारी जो करने वाले हैं वो कितने हो गए? 500, यानी कि सिविल सेवा के लिए 700 स्टूडेंट हो गए टोटल राजस्थान में, और जो IAS और RAS दोनों मिला करके। आगे चलिए, कौन सी एग्जाम की तैयारी और करवाते हैं? RPSC द्वारा आयोजित सब इंस्पेक्टर एवं पूर्व में 3600 ग्रेड पे तथा वर्तमान में पे-मैट्रिक्स एवं पे लेवल 10 एवं ऊपर की अन्य परीक्षाएं। अगर इससे संबंधित किसी भी परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हैं तो उसके लिए बीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। छह माह का जो कोर्स रहेगा, अवधि रहेगी छह माह की, और ऐसे जो पात्र हैं वो कितनों का सिलेक्शन होगा? 800। अभी तक क्या था, IAS के लिए हमने देखा 200 स्टूडेंट लिए, RAS के लिए कितने? 500, और अब सीधे कितने ले लिए? 800 स्टूडेंट। आगे देखिएगा नेक्स्ट कौन सी एग्जाम शामिल है? REET परीक्षा, बहुत बड़ी एग्जाम है और जिसका सभी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि REET टू कब आएगी, आई नहीं अभी, पता नहीं कब आएगी। लेकिन REET की भी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो पंद्रह हजार रुपए की आर्थिक सहायता चार महीने तक के कोर्स के लिए सरकार आपको देगी और ऐसे पंद्रह सौ स्टूडेंट्स का चयन सरकार करेगी, यानी कि टोटल पंद्रह सौ जो स्टूडेंट हैं उनको बेनिफिट मिलेगा इस प्लान का, इस योजना का लाभ उनको मिलेगा। आगे देखिए और कौन सी परीक्षा इसमें शामिल है। आरएसएसबी द्वारा आयोजित परीक्षा जैसे पटवारी, कनिष्ठ सहायक, ये लैब असिस्टेंट या जो भी अधीनस्थ बोर्ड जो एग्जाम करवाता है, तो अगर उन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो दस हजार रुपए मिलेंगे चार माह की अवधि के लिए, और ऐसे बारह सौ स्टूडेंट्स का चयन किया जाएगा, यानी कि बारह सौ विद्यार्थियों को ये दस हजार रुपए देगी कौन? सरकार। ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, कौन कौन से एग्जाम बाकी हैं। और कांस्टेबल परीक्षा राजस्थान की सबसे बड़ी परीक्षा संख्या बल के हिसाब से देखी जाए तो, और इस एग्जाम के लिए भी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको दस हजार रुपए सरकार दे सकती है चार माह के कोर्स के लिए। और इसमें जो न्यूनतम योग्यता है वो कक्षा दस में पचास प्रतिशत अंक है, और ऐसे बारह सौ ही छात्रों का चयन और करने वाली है सरकार। कांस्टेबल के बाद आती है इंजीनियरिंग या मेडिकल प्रवेश परीक्षा, जो नीट की एग्जाम होती है या आईआईटी जेईई, जैसे इंजीनियरिंग के लिए जो एग्जाम होती है कंडक्ट करवाते हैं आईआईटी जेईई की जो एग्जाम होती है, और नीट की जो एग्जाम होती है मेडिकल के लिए, इनकी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो सरकार ऐसे कितने बच्चों का चयन करेगी, ध्यान दीजिएगा, संख्या के हिसाब से अब तक की सबसे बड़ी संख्या है चार हजार ऐसे स्टूडेंट्स का चयन करेगी सरकार जो नीट या इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, और उनको अगर प्रतिष्ठित संस्थान से तैयारी कर रहे हैं तो क्या मिलेगा, सत्तर हजार रुपए मिलेंगे और प्रतिवर्ष मिलेंगे। ध्यान रखिएगा दो वर्ष की अवधि है, सत्तर हजार अगर दो वर्ष से अगर मल्टीप्लाई करे जाए तो इसको एक लाख चालीस हजार की रकम हो जाती है। ध्यान रखिएगा इतने रुपए मिलेंगे इनको दो साल में। साथ ही अन्य संस्थान वालों को मिलेंगे कितने, पचपन हजार प्रतिवर्ष, यानी इनको मिलेंगे एक लाख दस हजार।
दो सालों में मिलेंगे और चार हजार छात्रों को मिलेंगे। बहुत उम्दा ये प्लान है अगर इसको सही से एग्जीक्यूट किया जाए तो। आगे देखिएगा, क्लैट परीक्षा जो देश की जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं जो लॉ करवाती हैं, जैसे एनएलयू वगैरह बहुत सारी जो लॉ यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पर प्रवेश के लिए क्लैट का आयोजन किया जाता है। और इस परीक्षा की तैयारी के लिए भी अगर आप पात्र हैं तो आपको प्रतिष्ठित संस्थान से कोचिंग के लिए चालीस हज़ार, अन्य संस्थानों के लिए पच्चीस हज़ार रुपए दिए जाएंगे एक वर्ष के कोर्स के लिए। और ऐसे कितने छात्रों का चयन किया जाएगा? एक हज़ार छात्रों का चयन किया जाएगा। इस तरीके से देखिएगा टोटल जो स्टूडेंट्स हो गए दस हज़ार स्टूडेंट्स हो गए। यानी कि सरकार हर साल दस हज़ार ऐसे स्टूडेंट्स का चयन करेगी जिनको पढ़ाएगी, वो जिनकी आर्थिक सहायता करेगी, जो अक्षम हैं, जो समर्थ नहीं है कि घर से निकल के शहर में जाएं, वहां पर किसी बड़ी कोचिंग में एडमिशन लें और अपनी तैयारी को जारी रख सके। ऐसे हुनरमंद और ज़रूरतमंद जो छात्र हैं उनकी सहायता करेगी छात्र। तो इस हिसाब से बहुत ही कल्याणकारी और बड़ी उपयोगी सिद्ध होने वाली है ये स्कीम। अब इसके लिए आवेदन कैसे करें और कहाँ करें भाई? तो सबसे पहला सवाल आता है कि नोडल एजेंसी कौन सी है इसकी। नोडल एजेंसी या नोडल विभाग की बात करें, इसका नोडल विभाग है सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग। सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग नोडल विभाग के तौर पर कार्य करता है। अभी हमने बात की थी कि इसकी जिम्मेदारी जो है संचालन की वो तीन विभागों के ऊपर है, लेकिन जो इसका नोडल विभाग है जो कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग है, ये इसके क्रियान्वयन पर अपनी दृष्टि बना करके रखेगा, उसके ऊपर उसकी सुपरवाइजिंग करेगा कि सही तरीके से हो रही है या नहीं हो रही है, कैसे इसका एग्जीक्यूशन हो रहा है, सही लाभार्थियों को सही लाभ मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा है। तो वो सारी निगरानी किसके द्वारा की जाएगी? सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग के द्वारा की जाएगी। अब देखिए आवेदन कहाँ होगा? आवेदन भी यही होगा। सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग का एक पोर्टल है, क्या नाम है उस पोर्टल का? Single portal. Single portal. इस पोर्टल पर आवेदन होंगे सिंगल पोर्टल पर। और ये जो वेबसाइट आपको दिखाई दे रही है ऊपर, अगर छोटा है मैं इसको यहां पर लिख देता हूं, S J E dot Rajasthan dot G O V dot in, dot G O V dot in, ये इसकी वेबसाइट है। यहां पर जाकर आप आवेदन कर सकते हैं। सुनहरा मौका है आप सभी के लिए। दस हज़ार विद्यार्थियों को फ्री कोचिंग सुविधा देने जा रही है राजस्थान सरकार। आपके जो भी सपने हैं, आपकी जो उड़ानें हैं, आप उनको साकार कर सकते हैं, अपनी उड़ानों को पूरा कर सकते हैं इस योजना के साथ। और अपने लक्ष्य पर निरंतर नज़र बनाए रखिए। कोविड का दौर है, अपने और अपनों की देखभाल करें, घर पर रहें, सुरक्षित रहें, अपनों का ध्यान रखें, साथ ही अपनी तैयारी जो है उसको जारी रखें। स्टडी की कंटिन्यूटी को बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना होने दें। और टीम samyak आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर तैयार है। धन्यवाद।